आज की इस VEDIO में हम बात करने वाले हैं कि बच्चों को गुस्सा क्यों आता है, बच्चे गुस्सा किस तरह से निकालते हैं, गुस्से के दुष्प्रभाव क्या है और इसके इलाज के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। मैं हूं DR PATHAN और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चा अपनी बातें कई तरह की भावनाओं के साथ बताता है और उन्हीं में से एक है गुस्सा। बच्चों में गुस्सा आना एक सामान्य है। गुस्सा करके बच्चा बताता है कि काम उसके अनुसार हो रहा है या नहीं। दरअसल बच्चों का गुस्सा करना कुछ हद तक सही है, लेकिन अगर बच्चे का गुस्सा आक्रामक हो जाए तो ये चिंता की बात हो सकती है। जैसे बच्चे गेम्स खेलते हुए झगड़ पड़े, कोई फन एक्टिविटी करते हुए गुस्सा करने लगे। हर समय गुस्सा करने से बच्चों की शारीरिक व मानसिक विकास पर असर पड़ता है। ऐसे में बच्चों का गुस्सा आने पर उन्हें दूसरी एक्टिविटी में व्यक्त करना ज़रूरी है। बात करते हैं बच्चों को गुस्सा आने का कारण क्या है। कई कारण हैं जिनकी वजह से बच्चा ज़्यादा गुस्सा करता है। इसके पीछे घर का खराब माहौल मुख्य कारण हो सकता है। इसके अलावा अगर बच्चा अपना होमवर्क नहीं कर पा रहा है, उसे फ्रेंडशिप प्रॉब्लम्स है, तो वो अपनी भावना को गुस्से के ज़रिए बाहर निकाल देता है। आइए बच्चों को गुस्सा आने का कारणों के बारे में विस्तार से जानते हैं। पहला कारण है बच्चे के अनुसार माहौल न हो। अक्सर बच्चे को ज़्यादा गुस्सा तब आ सकता है जब चीज़ें उसके मुताबिक न हो। बच्चे को महसूस हो कि उसके साथ गलत हो रहा है। कई बार ठीक से बात को न कह पाने के कारण भी बच्चे को गुस्सा करते हैं। सबसे ख़राब स्थिति तब हो सकती है जब बच्चे को किसी बात के लिए दोषी ठहराया जाए जबकि उसकी गलती न हो। दूसरा है कोई काम करने में परेशानी आने पर। कई बार बच्चे उस समय भी गुस्सा करते हैं जब उन्हें अपना होमवर्क समझ नहीं आता या वे एग्ज़ाम की तैयारी और स्कूल वर्क करने में परेशानी महसूस कर रहे हो। कई बार कोई गेम खेलने के दौरान हारने पर या कोई लेवल कंप्लीट न कर पाने पर भी बच्चों को गुस्सा आ सकता है। तीसरा है झुंझलाहट होने पर। कई बार ऐसा होता है कि जब बच्चे उन्हें दिया गया कोई टारगेट पूरा नहीं कर पाते हैं, ऐसे में बच्चे झुंझलाहट में आकर अपना गुस्सा बाहर निकाल देते हैं। चार है अच्छे दोस्त न होने पर। कई बार देखा गया है कि बच्चों के अच्छे फ्रेंड्स नहीं होते या फ्रेंड्स सर्कल में उनकी बुलिंग होती है। बुलिंग होने पर या बच्चे का नाम गलत तरह से पुकारने पर या किसी अन्य तरीके से तंग करने पर बच्चे गुस्सा करने लगते हैं। पांच है फैमिली प्रॉब्लम्स।
कई बार पेरेंट्स बच्चों के लिए ऐसा रूल्स बना देते हैं जिसे बच्चे ठीक तरह से समझ नहीं पाते। ऐसे में वो गुस्सा करने लगते हैं। दूसरी ओर कई बार बच्चे घर में होने वाले लड़ाई झगड़े को देखकर भी गुस्सा करना सीख जाते हैं। इसके अलावा पेरेंट्स और फैमिली मेंबर्स का बच्चे के साथ व्यवहार भी बच्चे में गुस्से का कारण बन सकता है। छः है मानसिक समस्या होने पर। मेंटल हेल्थ इश्यूज भी बच्चे के गुस्से का कारण हो सकता है। कुछ बच्चों में depression, anxiety, oppositional defiant disorder ODD और हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर होने पर इमोशंस कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल होता है। नतीजन वे काफ़ी स्ट्रेस और डर में जीने लगते हैं और इस कारण गुस्सा करने लगते हैं। साथ है अन्य कारण। कई बार बच्चों को बेवजह गुस्सा आने का कारण कोई ट्रॉमा, एक्सीडेंट, पेरेंट्स का अलग होना या घर में बच्चे को प्यार न मिलना हो सकता है। इसके अलावा थकान, बीमारी, भूख, हार्मोन में बदलाव, प्यूबर्टी चेंजेस, जेनेटिक माहौल अचानक बदलने, लाइफ में बड़ा बदलाव आने या दूसरे लोअर टॉलरेंस होने पर भी बच्चों को गुस्सा आ सकता है। अब बात करते हैं बच्चों का गुस्सा कम करने के उपायों के बारे में। बच्चों को गुस्सा कई बातों पर आ सकता है, लेकिन आप बच्चे को क्वालिटी टाइम देकर या गुस्से का कारण जानकर गुस्से को कम करने में मदद कर सकते हैं। आइए विस्तार से जानते हैं बच्चों के गुस्से को कम करने के उपायों के बारे में। पहला कारण है, यदि आपके बच्चे को गुस्सा आ रहा है तो ये जानने का प्रयास करें कि आखिर गुस्सा क्यों आ रहा है। यदि बच्चा आपसे बात नहीं करना चाहता तो बच्चे की बात उससे करवाए जिस पर वो सबसे ज़्यादा भरोसा करता है। इससे बच्चे की परेशानी जानने का मौका मिलेगा और उसी दौरान बच्चे को समझा सकते हैं कि वो गुस्सा करने के बजाय अपनी प्रॉब्लम्स को कैसे हल कर सकता है। दूसरा है एंगर बूस्टर ट्रिक्स। बच्चे को गुस्से को कम करने के लिए कुछ ट्रिक्स को फॉलो किया जा सकता है, जैसे कि बच्चों को गुस्सा आए तो उसके साथ दस तक काउंट करें। अगर बच्चा बड़ा है तो बच्चे को गुस्सा आने पर दस तक गिनती करने की प्रैक्टिस करवाए। बच्चों को धीरे धीरे और गहरी सांस लेने के लिए कहे। बच्चों को अकेले में जाने के लिए कहे जहां बच्चा खुद को शांत कर सके। बच्चे को अधिक गुस्सा आने पर jumping jacks, running shots, walk, cycling या अन्य कोई एक्सरसाइज करवाए। बच्चे को तब तक गले लगाए रखें जब तक कि उसका गुस्सा शांत न हो जाए। गुस्सा किस वजह से आया है उसको नाम दे और उस पर बच्चे के साथ मिलकर ड्राइंग करे। बच्चों को म्यूज़िक सुनने के साथ ही गाना गाने के लिए कहे। घर के आसपास तेज़ी से पाँच राउंड मारने के लिए कहे। कुछ एक्टिविटी करे जैसे कि बच्चे को bike riding, video game, skating या बास्केटबॉल जैसे गेम्स खिला सकते हैं।
गार्डन में जाकर बच्चे से घास तुड़वाए। बच्चा गुस्से में घास तोड़ेगा, कुछ देर में ही उसका गुस्सा शांत हो जाएगा। तीसरा है पॉजिटिव रहे। बच्चे को गुस्सा आने पर आप शांत और पॉजिटिव रहे और आप हंसी मजाक करने वाला माहौल बनाने का प्रयास करें। बच्चे को गुस्सा आने पर डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करें और बच्चे से आई कांटेक्ट करते हुए प्यार से बात करें। चार है बिहेवियर रिवॉर्ड दे। बच्चे को शांत करने के लिए रिवॉर्ड रूल्स बनाएं। बच्चे को बताएं कि इन बातों पर गुस्सा करने से उसके रिवॉर्ड्स पॉइंट्स माइनस होंगे और कैसे अच्छा बिहेव करने पर उसके पॉइंट्स प्लस होंगे। इससे बच्चों को गुस्सा कम करने में और जल्दी शांत करने में मदद मिल सकती है। पाँच है डॉक्टर से मिले। जब ऐसा लगे कि बच्चा का गुस्सा दूसरों को नुकसान पहुंचा रहा है तो बाल रोग तज्ञ से संपर्क करें। कई बार बच्चों को लक्षणों के हिसाब से उन्हें मेंटल हेल्थ सर्विस भी दी जाती है। तो आज की VEDIO में बस इतना ही। ये VEDIO आपको कैसा लगा ये मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। अगर ये VEDIO आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट VEDIO में, तब तक के लिए धन्यवाद।